गाइस आज हम बात करेंगे bsc optometry course के बारे में, जो इस टाइम बहुत ज़्यादा डिमांड में है कोर्स, बहुत ज़्यादा बच्चे इसमें ट्वेल्थ पास करने के बाद एडमिशन ले रहे हैं। तो ये bsc optometry course क्या है, इसमें एडमिशन कैसे होगा, इसकी फ़ीस कितनी है और इसमें करने के बाद हमें कहाँ कहाँ जॉब मिल सकती है और कितनी सैलरी मिल सकती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं bsc optometry course है क्या। तो bsc optometry course की फुल फॉर्म होती है bachelor of science in optometry. Guys इसके अंदर क्या है कि हमें आँखों के ऊपर स्टडी कराई जाती है, आँखों के ऊपर पढ़ाया जाता है, आँखों की बीमारियाँ जो होती है उसको डायग्नोज करने के बारे में हमें स्टडी करनी होती है और उसका कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है ये सब हमें सिखाया जाता है। और साथ साथ आँखों का चेकअप करने के बाद जो ग्लासेस दिए जाते हैं, लेंस वगैरह दिए जाते हैं, उन सब के बारे में हमें स्टडी करनी होती है। इसे करने के बाद आप आँखों के डॉक्टर बनेंगे। तो ये जो होता है बहुत अच्छा कोर्स है, इस टाइम बहुत ज़्यादा डिमांड में है। अगर इस कोर्स की हम ड्यूरेशन की बात करें तो ये किसी किसी कॉलेज में तीन साल का है तो किसी कॉलेज में ये चार साल में भी कंप्लीट होता है। और इसकी हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप ट्वेल्थ पास करने के बाद इसमें एडमिशन ले सकते हैं। आपका ट्वेल्थ जो है पीसीबी मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से होना चाहिए और फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके जो है ट्वेल्थ में होना चाहिए, तब आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। और अगर इसके हम एडमिशन प्रोसेस की बात करें कि एडमिशन इसमें किस तरह से होता है, तो दोस्तों अगर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो आपको मेरिट बेस पर एडमिशन मिल जाएगा, ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ के नंबर के बेस पर आपको एडमिशन मिल जाएगा। और अगर आप किस, आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हैं तो वहाँ आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, जैसे कि पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको क्लियर करना होगा या फिर नीट, इन दोनों में से कोई एग्ज़ाम आपको देना होगा, तब आपका जो है गवर्नमेंट कॉलेज में सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में कि इसकी कितनी फ़ीस होती है। तो गाइस इसकी जो है प्राइवेट कॉलेज में अगर हम फ़ीस की बात करें तो साठ हज़ार रुपये से लेके अस्सी हज़ार रुपये पर ईयर हो सकती है। और अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो बीस हज़ार रुपये से लेके पच्चीस हज़ार रुपये तक हो सकती है। ये अलग अलग कॉलेज पर डिपेंड करता है। अब बात कर लेते हैं इसमें पढ़ाए जाने वाले सब्जेक्ट के बारे में कि इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। तो इसके अंदर जो है आपको जेनेटिक्स एंड पेडियाट्रिक्स optometry पढ़ाया जाएगा, general and ocular physiology, general and ocular anatomy, low vision aids और hospital procedure, ocular disease, pathology and microbiology, visual optic optical और ऑप्थोमेट्रिक्स और, और भी और काफ़ी तरह के सब्जेक्ट्स हैं जो आपको इसमें पढ़ाए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं इसकी जॉब प्रोफाइल के बारे में कि हमें कहाँ कहाँ जॉब मिल सकती है और किस किस रोल में जॉब मिल सकती है। तो आपको जो है दोस्तों अगर हम आपकी जॉब पोजीशन की बात करें किस किस एरिया में आप जॉब कर सकते हैं, कहाँ कहाँ जॉब कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब, या फिर आप कर सकते हैं किसी नर्सिंग होम में काम, या फिर क्लिनिक्स। तो इन सब में ऐसा आप वर्क कर सकते हैं और आपका जो जॉब रोल होगी, आपको जो जॉब मिलेगी वो मिलेगी ऑप्टोमेट्रिस्ट आप बन सकते हैं, या फिर optometry रिसर्चर आप के वर्क में आप काम कर सकते हैं, या फिर विज़न केयर असिस्टेंट, या फिर विज़न कॉन्सुलेंट, या फिर ऑप्टिशियन, या फिर दोस्तों लास्ट में टीचिंग। तो आप इनमें से कोई सा भी वर्क कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस इसके टॉप कॉलेज के बारे में कि इंडिया के अंदर इसके कौन कौन से टॉप कॉलेज हैं जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं। तो सबसे पहला आता है जिम्पर कॉलेज पंडिचेरी, फिर उसके बाद आती है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़, फिर उसके बाद आती है यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद हैदराबाद, फिर उसके बाद आते हैं सविता मेडिकल कॉलेज चेन्नई, फिर उसके बाद आता है C S J M U college Lucknow, फिर उसके बाद आता है Gitanjali medical college and hospital Udaipur. तो ये इसके कुछ टॉप कॉलेज हैं जहां से आप जो है ये कोर्स कर सकते हैं। तो गाइस आपने अगर ट्वेल्थ पास कर लिया है तो काफ़ी अच्छा करियर ऑप्शन है, आप इस कोर्स को कर सकते हैं और मेडिकल फील्ड में अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। तो गाइस फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.